फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का वेलकम करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं Kamal Nandlal का दैनिक राशिफल, आपका राशिफल। इस राशिफल में हम आपको बताएंगे मेष से लेकर मीन राशि का राशिफल और साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सिंपल से उपाय जो आपके लाइफ को सक्सेसफुल बनाए। पंचांग बताएंगे, दिन का हाल बताएंगे, आपका lucky number, lucky colour, lucky direction, lucky time बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा स्पेशल उपाय जो आपके लाइफ की किसी प्रॉब्लम को चुटकियों में दूर करेगा। तो चलिए अब राशिफल की शुरुआत करेंगे पंचांग के साथ में। तो दिन है मंगलवार का, तारीख है 8 मार्च 2022, फागुन शुक्ल पंचमी पर चंद्रमा मेष राशि और कृतिका नक्षत्र में रहेंगे। दिन का लकी नंबर रहेगा 8 यानी 8, लकी कलर रहेगा ब्लैक यानी काला, लकी दिशा रहेगी पश्चिम यानी कि वेस्ट, राहु काल रहेगा शाम को 3:29 से लेकर शाम को 4:57 तक। सर्वार्थ सिद्धि योग और रवि योग ये दोनों रहेंगे पूरे दिन रात। बहुत खास दिन बन रहा है और दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा दोपहर को दो बजकर ग्यारह मिनट से लेकर शाम को तीन बजकर उनतीस मिनट तक। और विशेष क्या है, कार्तिकेय दीपम पर्व है और इसी दिन स्कंद षष्ठी भी है। दो पर्व इकट्ठे, एक तो कृतिका नक्षत्र होने के कारण से कार्तिकेय दीपम, दूसरा भगवान स्कंद यानी कि कार्तिकेय की स्कंद षष्ठी। और हम आपको बताएंगे स्पेशल उपाय में कैसे वाद विवाद में जीत मिलेगी, डिस्प्यूट्स में जीत मिलेगी, उसके लिए राशिफल आपको आखिर तक देखना पड़ेगा। तो चलिए अब राशिफल की शुरुआत करते हैं। राशि नंबर 1 मेष यानी कि एरीज के साथ में आत्मबल में वृद्धि होगी, लंबी कारोबारी यात्रा के योग हैं, बड़ा आर्थिक लाभ होगा, व्यवसायियों का मनोबल बढ़ेगा, बुद्धिबल से निजी मामले जल्द निपट, निपट लेंगे, निपटा लेंगे। उपाय ये करें कि मस्तक पर लाल चंदन से तिलक करें। दूसरी राशि वृष यानी टॉरस की बात करेंगे। लंबी यात्रा से बचें, दुर्घटना के योग हैं, दैनिक कामों दैनिक खर्चों पर नियंत्रण रखें, खर्चा होने से तंगी के योग हैं, व्यवसाय पर ध्यान केंद्रित करेंगे, घर पर मेहमान आएंगे। उपाय ये करें कि बेडरूम में चमेली के तेल का दीपक करें। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। सेहत अच्छी रहेगी, विलासिता के साधनों पर खर्च बढ़ेगा, कारोबार में लाभ होगा, माता-पिता से आशीर्वाद मिलेगा जिससे आपको सफलता मिलेगी, प्रेम जीवन मधुर रहेगा। उपाय ये करें कि गुड़ से बने व्यंजनों का सेवन करें। चौथी राशि कर्क यानी कैंसर की बात करेंगे। सेहत कुछ नरम रहेगी, अधिकारियों से अनबन के योग हैं, घर पर मेहमानों की खातिरदारी से खर्च की अधिकता रहेगी, जीवन साथी से बहसबाजी के योग हैं। उपाय ये करें कि लाल धागा कलाई पर बांधें।
पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे, बहुत खुश रहेंगे, व्यापार में उन्नति के योग हैं, पुराने दोस्तों से मुलाकात होगी, रिश्तेदारों के घर आने से खुश रहेंगे, जीवन साथी से प्रेम व सहयोग मिलेगा। उपाय ये करें कि किसी धर्मस्थल में गुड़ चढ़ाएं। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे, कामकाज से अधिकारीगण खुश रहेंगे, पुराने मित्रों से मुलाकात होगी, पारिवारिक तनाव रहेगा, जीवन साथी की सेहत नरम रहेगी, प्रेमी से नजदीकियां बढ़ेंगी। उपाय ये करें कि घर की उत्तर दिशा में कैंची रखें। सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे, लंबित काम पूरे होंगे, व्यापार में नए लोगों से तालमेल बैठेगा, सामाजिक मान सम्मान बढ़ेगा, कारोबारी यात्रा लाभदायक रहेगी, दाम्पत्य सुख में वृद्धि होगी। उपाय ये करें कि लाल कपड़े में सिक्के बांधकर जेब में रखें। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे, तनाव में रहेंगे, थकावट महसूस होगी, विरोधियों से सावधान रहें, दोस्तों की मध्यस्थता से विवाद हल होंगे, मित्र की मदद से काम में सफलता मिलेगी। उपाय ये करें कि सौंफ सुपारी है ना, थोड़ी सी खा लें, उसका सेवन कर लें। नवी राशि धनु यानी सजिटेरियस की बात करेंगे, कामकाज में तेजी आएगी, खास लोगों से संपर्क होगा, रोजगार में वृद्धि के योग हैं, सामाजिक सम्मान बढ़ेगा, पारिवारिक सुख बढ़ेगा, प्रेमी से रोमांस भी बढ़ेगा। उपाय ये करें कि किसी गरीब कन्या को मिठाई दान करें। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे, खर्च अधिक रहेगा, बड़ा निवेश करने से बचें, योजनाएं अपनी गुप्त रखें, जीवन खुशहाल रहेगा, मन में असमंजसता रहेगी, गाड़ी चलाते समय सावधानी बरतें। उपाय ये करें कि दक्षिणमुखी होकर क्रीम, ये जो मंगल का बीज है क्रीम, इसका जाप करें। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे, मन में बहुत उग्रता रहेगी, कड़वा बोलने से बचें, दफ्तर में कामकाज की प्रशंसा होगी, संपत्ति के लेन देन की योजना बनाएंगे, दाम्पत्य में तनाव के योग हैं। उपाय ये करें कि जेब में लाल रंग का पेन रखें। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे, माता की सेहत में गिरावट आएगी, मन में उदासी छाई रहेगी, आर्थिक स्थिति मंद रहेगी, बेकार के वाद विवाद से दूर रहें, किसी खास की मदद से तरक्की मिलेगी। उपाय ये करें कि दक्षिणमुखी होकर पूजा पाठ करें। तो दोस्तों अब समय है आज के स्पेशल उपाय का, वो स्पेशल उपाय जो वाद विवाद में, डिस्प्यूट्स में, झगड़ों में जीत दिलाएगा। देखिए बड़ा खास दिन बन रहा है। एक तो कृतिका नक्षत्र है और इसी दिन कार्तिका दीपम पर्व भी है और स्कंद षष्ठी है, भगवान कार्तिकेय का विशेष दिन है, षष्ठी का दिन है शुक्ल पक्ष की, और उस पर मंगलवार है और कार्तिकेय को भौम ही कहा गया है। ऐसे में आप क्या करें, भगवान कार्तिकेय का पूजन करें, शिवालय जाकर उन्हें भगवान स्कंद भी कहते हैं, तो भगवान स्कंद का पूजन करें और भगवान स्कंद पर लाल मसूर के दाने चढ़ाएं और ये जो चढ़े हुए लाल मसूर के दाने इसे कर्पूर से जला दें और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, ओम शाराना भवाय नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, वाद विवाद में निश्चित जीत मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक देखते रहें आप ही का अपना चैनल Kamal Nandlal, YouTube, Facebook और आईजीटीवी नेटवर्क पर। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।